Hi friends, this Bibhu Dutta from sahootechnoguide. आज के ये वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ sound bar versus home theatre. अगर ये वीडियो आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, वहाँ पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाजू में आपको एक बेल आइकन मिलेगा, वहाँ पे क्लिक करते हैं तो हमारे चैनल का लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाएगा। So friend, let get started. तो जब भी आपका एक प्लान होता है एक म्यूजिक सिस्टम परचेस करना है आपका टीवी के लिए, तो उस टाइम आपका मन में काफ़ी कंफ्यूजन आता है, जैसे कि आपको hometheater लेना है या soundbar लेना है। तो ये नॉर्मली सभी का कंफ्यूजन रहता है, ये दोनों से कौन सा आपको परचेस करना चाहिए। तो पहले हम बात करते हैं hometheater का, जैसे कि hometheater एक सेट के साथ आपको मिलता है जिसमें आपको एम्पलीफायर मिल जाता है, सबवूफर मिलता है और कुछ कंपोनेंट स्पीकर वगैरह भी मिल जाता है। जैसे कि जितना चैनल रहेगा उस हिसाब से स्पीकर आपको मिलता है। तो ये hometheater जो है ये आपको 5.1 में मिलता है, 7.1 में मिलता है, 7.2 में मिलता है और 9.1 में भी मिल जाता है। तो इसका चैनल जितना ज़्यादा रहेगा उतना कंपोनेंट स्पीकर आपको मिलता है, उस हिसाब से उसका जो सराउंडिंग साउंड है वो उतना अच्छा हो पाता है। तो इसमें भी काफ़ी सारे टेक्नोलॉजी के साथ आपको मिल जाता है। तो अभी हम बात करते हैं soundbar का। तो soundbar एक कॉम्पैक्ट सोल्यूशन है hometheater का। तो इसमें सिंगल आपको एक बार मिलता है जिसमें 2.1 या 3.1 चैनल के साथ आपको मिल जाता है। तो इसमें एक ही बार में दो स्पीकर रहता है या तीन स्पीकर रहता है। तो इसको आप इजीली आपका टीवी के सामने इंस्टॉल कर सकते हैं, वॉल माउंट वगैरह भी कर सकते हैं। आपको ज़्यादा स्पीकर इधर उधर रखने का जरूरत नहीं है, एक जस्ट आपको soundbar सामने रख देना है और उसका साउंड आपको मिल पाता है। तो इसमें आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि लो प्राइस से लेके हाई प्राइस के अंदर आप कोई भी soundbar परचेस कर सकते हैं। तो पहले हम शुरू करते हैं hometheater का प्रोस से। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे प्लस पॉइंट मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पे आपको एक्सीलेंट सराउंडिंग साउंड इफेक्ट मिलता है। तो ये 5.1 से लेके 9.1 चैनल के साथ आपको मिलता है। तो उस हिसाब से इसका साउंड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है और आपको सराउंडिंग साउंड का इफेक्ट काफ़ी अच्छा मिलता है। जैसे थिएटर वगैरह में हम जाते हैं तो वहाँ पे जैसे आपको ट्रूली सराउंडिंग साउंड मिलता है, तो सेम टू सेम आपको ये hometheater में घर में मिल जाता है। तो इसमें काफ़ी सारे टेक्नोलॉजी के साथ आता है, जैसे कि डॉल्बी हुआ, Dolby Digital प्लस या Dolby Atmos हुआ या डॉल्बी सिनेमा। तो ये टेक्नोलॉजी के साथ आता है। तो ये टेक्नोलॉजी में साउंड का डेप्थ जो रहता है वो काफ़ी अच्छा आपको मिलता है, जैसे कि हर एक छोटा छोटा आवाज़ भी आपको काफ़ी अच्छा तरीके से सुनाई देता है। एंड सेकेंड पॉइंट देखते हैं तो आपको यहाँ पे डिफरेंट सराउंडिंग ऑप्शन मिल जाता है। जैसे मैं आपको बताया 5.1 का hometheater भी आता है, 7.1 का आता है, 7.2 एंड 9.1 का भी आता है। तो आपका रूम के साइज के हिसाब से आप कोई भी एक सराउंडिंग ऑप्शन चूज कर सकते हैं। एंड थर्ड जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे कि hometheater सिस्टम लेते हैं तो उसमें आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाता है, मीन्स आपका hometheater को कस्टमाइज करने के लिए। तो उसमें काफ़ी सारे ऑप्शन है, तो ऑप्शन के हिसाब से आप साउंड को काफ़ी अच्छा एनहांस कर सकते हैं। अगर हम इसका कॉन्स के बारे में बात करते हैं तो इसमें भी कुछ कमियां हैं, जैसे कि अगर आपको आज के डेट में एक रूम है आपका दस बाई पंद्रह या पंद्रह बाई पंद्रह, तो रूम में अगर आपको एक hometheater को सेटअप करना है तो पहले से प्लानिंग करना पड़ेगा कि कौन सा जगह में वायरिंग करूँ, कौन सा जगह में स्पीकर रहेगा, तो वो एक प्रॉब्लम हो जाता है। या अगर आप घर लेने के बाद ही hometheater लेते हैं तो आपको इसका वायरिंग के लिए काफ़ी परेशानी आता है। जैसे कि अगर आप एक Dolby Atmos सिस्टम लेते हैं hometheater का, तो उसमें सात स्पीकर रहता है, कुछ स्पीकर ऊपर भी रहता है, कुछ नीचे रहता है, तो उसको आपको सेटअप करना भी काफ़ी दिक्कत होता है। अगर आप सेटअप भी कर लिए तो दूसरा रूम में शिफ्ट अगर आपको करना है तो वो भी काफ़ी आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो उसके लिए भी सॉल्यूशन है, तो आप वो जगह में वायरलेस स्पीकर ले सकते हैं। बट अगर आप एक hometheater लेते हैं वायरलेस स्पीकर के साथ तो उसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, तो इसीलिए आपको इसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। तो अभी हम बात करते हैं soundbar का। तो पहले शुरू करते हैं soundbar का प्रोज से। तो इसमें आपको इजी सेटअप मिल जाता है। मीन्स अगर आप एक soundbar लेते हैं तो उसको इंस्टॉल करना काफ़ी इजी है। जैसे कि soundbar के साथ एक सबवूफर आता है या ओनली soundbar रहता है, तो इजीली आप उसको आपका टीवी में कनेक्ट कर सकते हैं और इजीली उसको चला सकते हैं। एंड सेकंड, ये कॉम्पैक्ट साइज है। जैसे कि hometheater वगैरह जो रहता है वो साइज में काफ़ी बड़ा रहता है या उसका काफ़ी सारे स्पीकर रहता है, बट ये जो soundbar है ओनली एक बार है, उसको आप आपका टीवी के सामने रख सकते हैं या वॉल माउंट वगैरह भी कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट, इसमें वायरिंग का झंझट नहीं रहता है। जैसे मैं आपको बताया ये इजीली सेटअप हो जाता है, इसीलिए ज़्यादा वायरिंग का जरूरत नहीं है। जैसे कि हम hometheater लेते हैं तो उसमें हर एक चैनल का स्पीकर के लिए आपको वायरिंग करना पड़ता है या वायर को लेना पड़ता है, बट इसमें कुछ भी झंझट नहीं है वायरिंग का, आप जस्ट इसको प्लग एंड प्ले कर सकते हैं। और ये आपको अफोर्डेबल प्राइस में भी मिल जाता है। जैसे कि soundbar का रेंज जो रहता है वो सात आठ हज़ार से लेके ऑनवर्ड्स रहता है, तो आप कम दाम का भी soundbar ले सकते हैं या हाई प्राइस का भी ले सकते हैं। तो अभी हम इसका कॉन्स के बारे में बात करते हैं। जैसे कि soundbar में आपको उतना अच्छा साउंड नहीं मिल पाता है जो आपको hometheater में मिलता है। जैसे कि hometheater में एक एक चैनल रहता है और वो स्पीकर को आप कोई भी जगह में प्लेस कर सकते हैं। जैसे कि मैं ये जगह में बैठा हूँ तो मैं चाहता हूँ मेरा चारों तरफ स्पीकर रहे, तो उस हिसाब से मैं सेटअप कर सकता हूँ। बट ये जो soundbar रहता है उसको हम फ्रंट में ही रख सकते हैं और उसका जो चैनल है जैसे कि 2.1 हुआ या 3.1 हुआ तो एक ही जगह में वो चिपका हुआ रहता है। मीन्स जैसे एक soundbar ये साइज का है तो वन टू थ्री यहाँ पे तीन स्पीकर रहता है, तो जो भी लेफ्ट एंड राइट इफेक्ट है या जो भी इफेक्ट है वो कुछ लिमिटेड एरिया के अंदर ही इफेक्ट होगा, तो इसीलिए उसका साउंड का इफेक्ट जो है आपको इतना अच्छा नहीं मिल पाता है जैसे आपको hometheater में मिलता है। तो अभी मैं आपको काफ़ी सारे बात बता दिया जैसे कि hometheater का एंड soundbar का। तो अभी आपको चूज करना है आपके लिए कौन सा अच्छा रहेगा। बट यहाँ पे फाइनली मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, जैसे कि अगर आपको अच्छा साउंड क्वालिटी चाहिए या सराउंडिंग इफेक्ट चाहिए तो hometheater बेस्ट है। अगर आपके पास वायरिंग का प्रॉब्लम है या उसको आप ठीक से सेटअप नहीं कर सकते या कस्टमाइज नहीं कर सकते तो आप soundbar में जा सकते हैं, उसमें भी आपको अच्छा क्वालिटी का साउंड मिलेगा, बट hometheater जैसा सराउंडिंग इफेक्ट आपको वहाँ पे नहीं मिल पाता है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahootechnoguide. आपका दिन शुभ हो।